तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा दस हिंदी नैतिक शिक्षा हरियाणा बोर्ड की किताब है आपकी, और इसका पाठ नंबर आठ आज की इस वीडियो में Explain होने वाला है। पाठ का नाम है भारतीय नारी। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देता हूं, आपको इस कंप्लीट बुक का सॉल्यूशन लिखा हुआ भी मिल जाएगा, वीडियोस की फॉर्म में भी मिल जाएगा। तो वेबसाइट और प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चेकआउट कर सकते हो। अब शुरू करते हैं इस चैप्टर को। देखो, चैप्टर है हमारा, चैप्टर का नाम है भारतीय नारी। भारत के अंदर बहुत सारी महिलाओं ने समय के दौरान में अपना योगदान दिया, देश को, देश के बारे में बहुत सारा जो है हमें पता चला कि उस समय पहले के समय में नारियों का सम्मान कितना था, क्या होता था। अब ऐसी ही तीन महिलाओं का यहाँ पे जिक्र किया गया है, प्राचीन काल से लेके अभी तक की तीन महान महिलाएं फेमस जो थी, उनका जिक्र हमें इस चैप्टर के अंदर देखने को मिलेगा। चलो शुरू करते हैं पढ़ना। यहाँ पे, जिस देश में किसी भी मंगल कार्य की पूर्णता नारी के बिना संभव नहीं, जहाँ की नारियों नारियां जो है विश्व सभ्यता के शैशव काल में भी सार्वजनिक रूप से गुण विषयों पर शास्त्रार्थ करती है तथा स्वयंवर की स्वतंत्रता जिनको मानवीय गरिमा और पूर्णता प्रदान करती हो, उस देश के नारी स्वातंत्र्य का पर संदेह करना गौरवमयी परंपरा को कलंकित करने के दुस्साहस के अतिरिक्त कुछ नहीं है। यानी कि यहाँ पे बता रहे हैं कि हमारे देश की जो महिलाएं हैं उन्होंने बहुत सारे चीज़ें करी है, उनको हर फील्ड में आज़ादी मिली हुई है। और अगर अब भी हम उनके ऊपर संदेह करते हैं तो हम मतलब ये एक दुस्साहस ही होगा हमारा ऐसा करने के लिए, ठीक है। तो मतलब वो अपनी मर्जी से अपने स्वयंवर की स्वतंत्रता उनके पास है, वो जो है जैसे रहना चाहती है वैसे वो रह सकती हैं। भारतीय समाज में नारी का स्थान बहुत गौरवमय और महत्वपूर्ण है। भारतीय मनीषा ने उसे वैदिक काल में ही शक्ति रूप में स्वीकार कर लिया था। मतलब कि पहले के टाइम में देखोगे अगर आप, ज़्यादातर जो है मतलब देवी देवताओं में भी आपको महिलाओं के अवतार देखने को मिलेंगे। जो है मतलब कोई भी अनुष्ठान करना, वैदिक क्रियाकलाप करने, उसमें महिलाओं की अनुमति के बिना नहीं होगा। तो हर जगह महिलाओं का सम्मान किया जाता था। वैदिक युग से आधुनिक युग तक राष्ट्रीय जीवन का ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जिसमें भारतीय नारी ने योगदान नहीं दिया हो। राजनीति के क्षेत्र में देखें तो महारानी दुर्गावती, अहिल्याबाई, लक्ष्मीबाई, सरोजनी नायडू, डॉक्टर एनी बेसेंट, ये विदेशी थी लेकिन भारत से संस्कार से शुद्ध भारतीय थी ये। इंदिरा गांधी तथा आध्यात्मिक क्षेत्र में देखें तो गार्गी, मदालसा, मैत्रेयी, अश्वघोषा, लोपामुद्रा, विधोत्मा आदि के योगदान को कौन अस्वीकार कर सकता है। उन्होंने कितना सारा योगदान दिया, हमने कितनी सारी उनके बारे में जोश भरी कहानियां भी पढ़ी हैं। वर्तमान युग में भी भारत की नारी अपनी मेघा से विभिन्न क्षेत्रों को आलोकित कर रही है। यहाँ भारत की कुछ नारियों का स्त्रियां आना था यहाँ पे, सनारियों लिखा हुआ है, पता नहीं सनारियों का संक्षिप्त परिचय प्रस्तुत है, यानी कि यहाँ पे जो है नारियों का आएगा फिर यहाँ पे, या तो सनारियों क्या होता है यार, ये ये तो अजीब ही वर्ड है कोई। चलो कोई ना, अरे कई बार क्या होता है एक्चुअल में हिंदी में जब टाइप कर रहा होता हूँ ना मैं, तो कई बार एरर आ जाती है ऑटोमेटिकली स्कैन की वजह से, तो उस वजह से होता है ये कई बार, ठीक है। नारियों का जो है यहाँ पे परिचय दिया हुआ है बेसिकली। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे मैत्रेयी याज्ञवल्क्य, ये जो है एक महिला थी जो काफ़ी फेमस थी उस टाइम पे। याज्ञवल्क्य ऋषि की पत्नी मैत्रेयी महान विदुषी थी। जब ऋषि ने वानप्रस्थ लेने का विचार किया तो उनकी तो अपनी पत्नी से मंत्रणा की और कहा कि तुम आज्ञा दो तो मैं वानप्रस्थ लेने का विचार रखता हूँ। देखो ये वानप्रस्थ क्या ले रही है अब आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा अभी के लिए, बट हाँ अगर इतिहास शायद पढ़ के आए हो तो शायद कुछ कुछ याद होगा तुमको, है ना। देखो एक्चुअली क्या हुआ था, प्राचीन काल की बात है, थोड़ा समझा देता हूँ नहीं तो समझ में नहीं आएगा मामला <laughs> क्या चल रहा है, मांग क्या रही है उससे। तो मामला ये था कुछ कि पहले के टाइम पे, मतलब बहुत प्राचीन बात है, वेदों की जब बात वेद लिखे गए उस टाइम से के आसपास की बात है ये। तो उस टाइम पे क्या होता था, जो सामान्य जीवन था ना हमारा, उसको चार भागों में बांटा हुआ था। मतलब हम बच्चे हैं, बच्चे से मतलब जैसे सौ साल की उम्र होती है ना हमारी, उस टाइम पे मानते थे यार, तो सौ के हिसाब से पच्चीस पच्चीस के चार हिस्से बना रखे थे, जिनको हम आश्रम कहते थे। पच्चीस साल मतलब एक साल से जीरो से मतलब पैदा हुए उससे पच्चीस साल तक, फिर पच्चीस से जो है तुमको पचास, पचास से पचहत्तर, पचहत्तर से सौ तक, ऐसे था। तो इसमें क्या होता था, बचपन में तो हमको जो है जैसे पढ़ाई लिखाई अपनी जो करना रहता वही करना है, फिर जो है हमें पच्चीस से पचास तक अब शादी करना, बच्चा करना, जो भी करना, परिवार पालना, वो चीज़ था। उसके बाद जो है अगला आश्रम आता था पचास से लेके पचहत्तर तक के बीच का जो आश्रम था ना, उसमें क्या होता था, हमको समाज की सेवा करनी रहती थी, है ना। और फाइनली जो आता था वो था पचहत्तर से लेके सौ तक, जिसके अंदर हम सन्यासी बन जाते थे। तो यहाँ पे ऐसा ही कोई आश्रम लेने की बात कर रहे हैं, ऐसा ही है ये वानप्रस्थ भी, मतलब लास्ट स्टेज का, जिसके अंदर हमने परिवार वगैरह त्याग दिया है, परिवार से कुछ लेना देना नहीं है, तो उसकी अनुमति लेने आया अब ये पत्नी से। अब आइडिया लग गया होगा ना क्या है ये वानप्रस्थ, ठीक है। तो वानप्रस्थ लेने का विचार रखता हूँ मैंने, धनादि को तुम और कात्यायनी यानी दूसरी पत्नी परस्पर बांट लो, जो भी मेरा धन है, क्योंकि अब मैं मुझे तो धन की जरूरत है नहीं, क्योंकि मैं तो भाई छोड़ रहा हूँ सब कुछ, तो इसीलिए तुम और मेरी जो दूसरी पत्नी है कात्यायनी उसको वो आपस में बांट लो। मैत्रेयी ने एक बात कही उससे कि ऐसा धन मुझे नहीं चाहिए जिससे मैं अमर ना हो सकूं। अमर हो जाऊं तो चलो मानूं मैं कि चल धन भैया जरूरी है, लेकिन ऐसे धन का मैं क्या करूंगा करूंगी जिसका कोई मुझे लाभ ही नहीं है। मुझे तो वह मार्ग बताओ जिससे अमृत पद प्राप्त हो। यानी कि वो बोलती है कि मुझे एक ऐसा रास्ता बता दो जिससे मैं अमर हो जाऊं, अमरता का जो है मुझे पद प्राप्त हो जाए, यानी कि मेरा नाम लंबे इतिहास में भी याद रखा जाए, ऐसा वो अपने मतलब पति से बोलती है, यानी कि ऋषि से बोलती है। तो पत्नी का वैराग्य देखकर ऋषि याज्ञवल्क्य विस्मित हो गए। उन्होंने मैत्रेयी को अपने सम्मुख बिठाकर कल्याण मार्ग बताया। कौन सा रास्ता बताया ऋषि ने उनको? कल्याण मार्ग, एक तरीका बताया कि तुम ऐसा ऐसा करो तो तुम्हारा जो है नाम हो जाएगा। इसके उपरांत महर्षि याज्ञवल्क्य जो है उपासना भक्ति के लिए वन में चले गए, इसीलिए तो इसको कहते थे वानरप्रस्थ। ये फील आ रही होगी ना वन की, जंगलों में रह के लोग जो है तपस्या किया करते थे, तो वैसा सही है ये, मतलब वन वाली फीलिंग इसीलिए आ रही है आपको, है ना। तो बाद में जो है मैत्रेयी ने परंपरा से प्राप्त ज्ञान व चिंतन के बल पर बड़े बड़े पंडितों से शास्त्रार्थ किया। उन्होंने कई पंडितों को ज्ञान चर्चा में परास्त कर अज्ञान के अंधकार से बाहर निकाला और सन्मार्ग पर चलने के लिए उनको प्रेरित किया, यानी कि अच्छे रास्ते पर उनको चलने के लिए उन्होंने प्रेरित किया। बाद में इतनी फेमस हो गई वो। अगला जो है वो है हमारा भगिनी निवेदिता। भारत के मुक्ति आंदोलन की महती प्रेरणा भग-, भगिनी निवेदिता का मूल नाम था मार्गरेट नोबल। ये थोड़ा विदेशी सा फीलिंग आ रही होगी, है ना, तो ऐसी ही थी वो। वे आयरलैंड में जन्मी जरूर थी, लेकिन उनका आत्मा, उनकी आत्मा विशुद्ध भारतीय थी, यानी कि वो कह सकते हो कि जन्म जन्म आयरलैंड में हुआ था, लेकिन वो भारत को ही अपना मानती थी, परिवार घर सब कुछ भारत को ही मानती थी। भारतीय सन्यासी स्वामी विवेकानंद के आत्मज्ञान संबंधी भाषण और दर्शन की सुंदर व्याख्या सुनकर वे मंत्रमुग्ध हो गई। और स्वामी विवेकानंद ने जो मतलब उनका ज्ञान जो है बहुत ही बढ़िया था, बेहतरीन जो है वो भाषण दिया करते थे, तो उन पे जो है वो मुग्ध हो गई। उनके अंदर भारत को आत्मसात करने की प्रबल इच्छा जागृत हुई कि मैं भारत में रह के भारत का ही, भारत में ही जो है जो भी करना है मेरे को भारत में करूंगी। भारत को जानने समझने की यह जिज्ञासा जो थी उसे यहाँ खींच लाई। आयरलैंड में थी वो, अपना मस्त जिंदगी जी रही थी, विवेकानंद से इंप्रेस हो गई और भारत में आई कि भैया उसने ऐसा ऐसा बोला है, चल देख के आती हूँ, ऐसा क्या है उस भारत की संस्कृति में, भारत में जो लोग यहाँ आते हैं, यहाँ की जो लोग हैं वो अलग ही लेवल पे आ रहे हैं। अब उन्हें वो यहाँ खींच लाई। वे स्वामी विवेकानंद की शिष्या बनकर भारतीयों की सेवा के लिए समर्पित हो गई। स्वामी जी ने उन्हें अपनी मानसकन्या निवेदिता कहा। अरविंद घोष ने उन्हें भगिनी निवेदिता, रविंद्रनाथ ने उन्हें जो है लोक माता कहकर पुकारा, यानी कि उनको जो है अलग अलग नामों से पुकारा गया। कोई उसको मानसकन्या कह रहा है, कोई उसको जो है सॉरी मानसकन्या निवेदिता कह रहा है, कोई भगिनी निवेदिता कह रहा है, कोई लोक माता कह रहा है। तो इसीलिए यहाँ पे जो नाम देख रहे हो ना आप, ये भगिनी निवेदिता, ये किसने रखा था? अरविंद घोष उनको बुलाते थे ऐसे, और लोक माता भी कहकर पुकारा गया। सन 1899 में कलकत्ता में प्लेग भयंकर महामारी के रूप में फैल गया। जैसे अभी कोरोना आ गया था ना, भयंकर तो नहीं कहेंगे हम भाई, देखो भयंकर अलग चीज होती है, बट ये कुछ कोरोना में कितनी डेथ्स हुई है, लगभग 5 लाख के आसपास हुई ना। तो लेकिन ये जो भयंकर होती है ना, भयंकर का मतलब होता है मतलब बहुत खतरनाक, अल्टीमेट वाला। वैसे हाल कोरोना का कम था नहीं, लेकिन फिर भी उससे भी भयंकर बीमारी मान लो तुम, क्या हाल हुआ होगा उस टाइम पे। तो और उस टाइम पे तो अस्पताल भी नहीं थे यार इतने अच्छे से, तो वहाँ पे प्लेग की बीमारी फैल गई। तब भगिनी निवेदिता ने स्वच्छता संबंधी सारा काम अपने हाथों में ले लिया, क्योंकि ये प्लेग की बीमारी थी ना, ये गंदगी की वजह से फैल रही थी।
उनकी प्रेरणा से अनेक युवक युवतियां प्लेग पीड़ितों की सहायता के लिए घरों से बाहर निकल कर आए। इसका यह सुपरिणाम यह निकला कि सेवा की दिव्य अनुभूति से छुआछूत की सती भावना भी दूर हो गई। यानी कि लोग जो मानते थे ना छुआछूत की भावना, यानी कि तू तुच्छ जाति का, तू मेरे को हाथ कैसे लगा सकता है, तू मेरे को छू नहीं सकता, घर के बर्तनों को नहीं छू सकता, वो जो भावनाएं थी द्वेष वाली, वो भावनाएं अब दूर हो चुकी थी लोगों के अंदर से। अब इंसान को इंसान ही समझ रहा था, वो जो है जाति या भेदभाव वाला काम अब नहीं बचा था। सन 1906 में पूर्व बंगाल के अकाल और बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में भगिनी निवेदिता ने पानी और कीचड़ में फंसे भूखे प्यासे लोगों तक जरूरत की सामग्री पहुंचाने का कष्ट साध्य कार्य किया। यानी कि वो ऐसे बीच में अटक गए हुए, कुछ पंगा हो गया बाढ़ में तो ऐसा ही होता है ना जनरली, या फिर सूखा पड़ गया तो वहां पे पानी दिया अकाल में, और जहां बाढ़ आई हुई थी वहां पे उनको खाना पहुंचाया। उनका यह कार्य अन्य मिशनरी महिलाओं से अलग था। निवेदिता ने भारतीयों की सेवा का व्रत लिया था। उन्होंने व्रत ले रखा था कि मैं तो सिर्फ भारतीयों की सेवा करूंगी। अब वो देखो एक्चुअली तो वो इंप्रेस हुई थी ना भारत की संस्कृति से, तो उसके चक्कर में तो आई थी, और उसने बाद में तो जो है व्रत ले लिया था कि हाँ मैं भारत में रहते हुए भारतीयों की सेवा करूंगी। अब वो जो भी तरीका अपनाए उसके लिए। निवेदिता के सेवा कार्यों के पीछे किसी मत के प्रचार का सद उद्देश्य नहीं था। उनका कोई ऐसा प्रचार वाला काम नहीं था, वो सिर्फ अपने दिल से भारतीयों की मदद कर रही थी। वे भारतीय दर्शन से प्रभावित थी तथा सन्यासिनियों का साथ जीवन व्यतीत करती थी। यानी जैसे सन्यासी लोग व्यतीत करते हैं ना, वैसे जो है महिला सन्यासी, उसको सन्यासिनियों कहते हैं, तो उनके जैसा सा जीवन ये व्यतीत किया करती थी। यद्यपि भगिनी निवेदिता का मुख्य कार्य सेवा करना था, तथापि वे अरविंद घोष और उनके क्रांतिकारी साथियों के प्रति सहानुभूति रखती थी। उनके निजी पुस्तकालय में क्रांति साहित्य का बड़ा भंडार था। वहाँ पे क्रांति के क्रांतिकारी किताबें लिखते थे ना पहले के टाइम पे, तो लोगों को बताने के लिए, तो वो चीज़ें जो थी वो किताबें, ऐसे साहित्य बहुत सारे उसके पास भी थे जो उन्होंने बंगाल के क्रांतिकारियों को सौंप दिया। वे महिलाओं को शिक्षा ग्रहण करने के लिए प्रेरित करती थी। उनकी मान्यता थी, उनकी बात, वो ये बात मानती थी कि भारतीय स्त्रियों का शर्मीलापन, नम्रता, पवित्रता उनके लिए गर्व की वस्तु होनी चाहिए। इसे पिछड़ापन कहना भूल है, इसको गलती मत मानो तुम, ये तुम्हारी जो है तुम तुम्हें गर्व होना चाहिए इस चीज़ पे। आधुनिक शिक्षा अपनी परंपराओं पर आधारित होनी चाहिए। यह शिक्षा पूर्व पश्चिम के सभी उज्जवल पक्षों को मिलाकर पूर्ण होगी। यह विश्व बंधुत्व का प्रसार करेगी और भारत को फिर से विश्व गुरु के पद पर आसीन करने में सक्षम होगी। यानी कि वो ये मानती थी कि भारत जो है ना पूरी दुनिया में एक अलग ही लेवल पे है। एक्चुअली अगर आप देखोगे ना आज के टाइम पे भी भारत का जो नाम है वो बहुत ज़्यादा है दुनिया भर के अंदर, लेकिन पंगा यहाँ पे नहीं था एक्चुअल में।
पहले के टाइम पे सब लोग, अब विदेशी जितने भी लोग थे, अमेरिका, इंग्लैंड या उधर के जितने भी लोग थे, जितने महाद्वीप थे, सब लोग सोचते थे मैं, मुझे कहीं जाना है तो कहाँ जाना है, विदेश जाना है, मतलब कहीं दूसरे उसमें कुछ टापू ढूंढना है, कुछ भी करना है, तो उनको कहाँ जाना होता था, भारत जाना होता था। अब भारत का नाम ये समझ लो कितना अल्टीमेट लेवल पे था उस टाइम पे, और जिसके बाद अब भी नाम है यार, अब भी इतना ऐसे बर्बाद नहीं हुआ, अब भी अच्छा खासा नाम है भारत का दुनिया भर के अंदर। तो वही चीज़ थी जो बहुत सारे विदेशियों को भारत खींच के लाया करती थी, यहाँ की संस्कृति, सभ्यता, जिसको आज हम खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं और विदेशी अंग्रेज बनने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। तो इनका ऐसा मानना नहीं था, ये भारत से कुछ ज़्यादा इंप्रेस थी। अब यहाँ पे बताती थी कि भारत को फिर से विश्व गुरु के पद पर आसीन करने में सक्षम होगी अगर हम कोशिश करते हैं उस चीज़ में। भगिनी निवेदिता ने अपने जीवन के 14 वर्ष भारत की सेवा में अर्पित कर दिए। 13 अक्टूबर 1911 को उन्होंने इस संसार से प्रस्थान किया। दार्जिलिंग में उनकी समाधि पर लिखा हुआ है, यहाँ चीर निद्रा में लीन है भगिनी निवेदिता, जिन्होंने अपना सर्वस्व भारत भूमि के लिए अर्पित कर दिया है। यानी उन्होंने जन्म भले ही दूसरे देश में लिया, लेकिन भारत में आके उन्होंने पूरा जीवन भारतीयों को न्योछावर कर दिया। सरोजिनी नायडू, ये नाम सबने सुना होगा, भले ही ऊपर वाले दो नाम सुने हो ना सुने हो, ये नाम सबने सुन रखा है, है ना। तो विद्वान पिता अघोरनाथ चट्टोपाध्याय के घर 13 फरवरी अठारह सौ उनासी को सरोजिनी नायडू का जन्म हैदराबाद में हुआ, हुआ था। भाषा और साहित्य का संस्कार उन्हें बचपन से ही मिला हुआ था। पिता चाहते थे कि सरोजिनी गणितज्ञ बने, यानी कि मैथमेटिशियन बने, एक्सपर्ट बने गणित में, लेकिन उनकी प्रकृति काव्य के अनुकूल थी। वो तो काव्य में बिलीव करती थी, साहित्य वगैरह में, किताबों में बिलीव करती थी, ज़्यादा मजा उसको उन्हीं में आता था। 11 वर्ष की आयु में उन्होंने 1300 पंक्तियों की एक लंबी कविता a lady of the lake की रचना करी थी और 12 वर्ष की आयु में उन्होंने मैट्रिक यानी 10वीं की परीक्षा प्रथम श्रेणी में प्रथम स्थान लेकर पास कर ली थी। अब देखो 12 साल की आप कितने लेट हो गए यार, इसने पहले ही पास कर ली थी। उनकी प्रतिभा को देखकर पिता ने उनको उच्च शिक्षा के लिए प्रेरित किया, लेकिन उन्होंने अपना सारा ध्यान चिंतन और लेखन में लगा दिया। अब पिता तो चाहते थे भैया तुम आगे बेटा तुम जो है आगे पढ़ो और उसके बाद तुम्हारा जीवन जो है भविष्य सुनहरा होगा। अब वो जो है ऐसे में बिलीव नहीं कर रही थी, उसने सारा ध्यान जो अपना चिंतन में, सोचने में और लिखने में लगा दिया। हैदराबाद के निजाम ने सरोजिनी की साहित्यिक रचनाओं से प्रभावित होकर उनके विदेश में पढ़ने के लिए छात्रवृत्ति की व्यवस्था कर दी। खुद ही जो है पैसा फूक दिया उसने जो है हैदराबाद के निजाम ने कि तो इसको पढ़ाओ विदेश में, ये बहुत अच्छी बनेगी, आगे भविष्य सुनहरा है बहुत ज़्यादा इस बच्चे का। तब उन्होंने जो है लंदन के किंग्स कॉलेज में प्रवेश लिया और वे पढ़ाई के साथ साथ साहित्य सर्जन में व्यस्त हो गई, यानी कि लिखने का काम तो जो कि उसको पसंद था तो उस काम में वो लग गई। अंग्रेजी की के प्रसिद्ध कला समीक्ष समीक्षक और साहित्यकार एडमंड सोए के परामर्श ने इनकी लेखनी को भारतीयता से ओतप्रोत कर दिया, यानी कि इनके अंदर अब भारतीयता की भावना जो थी ना वो भर दी थी। किस व्यक्ति ने भरी थी वो? एडमंड सोए ने। तो इस समय राष्ट्रीय जनमानस विदेशी दासता से मुक्ति के लिए छटपटा रहा था। हर कोई क्या कर रहा था इस टाइम पे, ये बात देखो ना तुम, ये लगभग 1910, 15, 20 ये इसके आसपास की कुछ बात रही होगी। तो इस टाइम के आसपास पूरे देश में बवाल मचे हुए थे, क्योंकि अट्ठारह सौ सत्तावन का वो दिन, दिन नहीं कहेंगे, वो साल जो है बहुत खतरनाक था अंग्रेजों के लिए, मरते मरते बचे थे अंग्रेज। और उसके बाद में लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा प्रचार किया जा रहा था कि भारतीयता होनी चाहिए, देश को आज़ाद कराओ, देश को आज़ाद कराओ। हर जगह यही बात थी और यही बात जो है यहाँ पे भी हमें देखने को मिली थी। यानी कि उस समय जो है ना राष्ट्रीय जनमानस विदेशी दासता से मुक्ति के लिए छटपटा रहा था, अंग्रेजों से आज़ाद होना चाह रहा था सब, हर कोई। सौंदर्य की गायिका सरोजिनी देशवासियों की पुकार की उपेक्षा नहीं कर सकी। उनकी लेखनी से नवजागरण का शंखनाद फूट पड़ा और उन्होंने भारत कोकिला की उपाधि से विभूषित किया गया था। 18 दिसंबर 1917 को सरोजिनी नायडू के नेतृत्व में देश की 18 प्रमुख महिलाएं महिला मताधिकार की मांग को लेकर तत्कालीन वायसराय लॉर्ड चैम्सफोर्ड से मिली। यानी कि उस समय क्या था, उस समय पुरुषों को ये अधिकार था कि तुम जो है अपने नेता को चुन सकते हो, इलेक्ट कर सकते हो। तो मतलब वो भी अंग्रेजों में था यार, ज़्यादा कुछ था नहीं, नौटंकी बाजी थी कोरी। तो अब वो, वो वही चीज़ जो है यहाँ पे उसी चीज़ को लेके जो है अट्ठारह प्रमुख महिलाएं जिनका नाम था उस समय, तो उनको लेके जो है महिला मताधिकार की मांग के लिए वो उस समय के जो वॉइसरॉय थे लॉर्ड चैड चैम्सफोर्ड, तो उसके पास गई। सन 1922 में महिला मताधिकार की बात मान ली गई। यह तत्कालीन विश्व की बहुत बड़ी घटना थी, क्योंकि किसी भी देश में ज़्यादातर हमें देखने को मिला ऐसा कभी नहीं हुआ था कि महिलाओं को इतना सम्मान दिया जा रहा हो, पुरुषों के समान का दर्जा उनको लगभग मिल चुका था। 1919 में उन्होंने बम्बई में असहयोग आंदोलन में भाग लिया, जिसमें देश के बहुत सारे लोगों ने भाग लिया था ना, तो इन्होंने भी ले लिया। वे कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी और स्वतंत्रता के बाद देश की पहली राज्यपाल बनने का गौरव भी उन्हीं को प्राप्त हुआ। उन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन के लगभग सभी नेताओं के साथ काम किया हुआ था। 1917 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के माध्यम से स्वतंत्रता की लगभग सभी महत्वपूर्ण घटनाओं में उनकी सक्रिय भागीदारी रही। क्योंकि देखो, अब इज्जत कमानी है तो काम भी करना पड़ेगा देश में जितना, अब देश क्या चाह रहा था उस समय, आज़ाद होना चाह रहा था, देश में स्वतंत्रता को लेकर बहुत सारा जो चल रहा था और वही चीज़ जो है उसी में वो पार्टिसिपेट कर रही थी। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस भारत के इतिहास का वो स्वर्णिम दिन था। इस दिन भारत कोकिला सरोजिनी नायडू ने रेडियो पर देशवासियों को भावपूर्ण बधाई दी और अन्य पराधीन देशों के लिए मुक्ति की कामना करी थी। तो 2 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को उनका निधन हो गया, यानी कि वो देश की आज़ादी के लिए पूरा संघर्ष करती रही, लेकिन देश की आज़ादी को महसूस नहीं कर पाई, आज़ादी कैसी होती है, मतलब वो जस्ट कुछ ही समय बीता था और उसके बाद वो देहांत हो गया उनका।
ऐसे विलक्षण व्यक्तियों से युक्त कर्तव्य के प्रति समर्पित नारियों पर संपूर्ण नारी जाति को गर्व होता है। आने वाली पीढ़ियां उनके त्यागमय जीवन से सदैव प्रेरित होंगी, ऐसा विश्वास किया जा रहा है और इसीलिए इनकी कहानियों को हमें पढ़ाया गया है। देखो, खूबसूरत सी कहानी थी तीन महिलाओं की जिन्होंने अपने जीवन में कुछ अचीव करा और दुनिया आज हम उनको जो है जानती है। ऐसी बहुत सारी महिलाएं हैं आज के टाइम पे भी जो गुमनाम हो जाती हैं और कुछ जो है अपना नाम कर जाती है। तो चलो यही था इस चैप्टर के अंदर। I hope chapter में समझ में आया होगा सब कुछ। बहुत ही ईजी सा चैप्टर स्टोरी है, बस कुछ अलग नहीं है, खास डिफिकल्ट भी नहीं है। चलो वीडियो खत्म करते हैं। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास वन से लेके ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की वीडियो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। तो सब्सक्राइब करो, साथ में घंटी दबाओ ताकि कोई भी अपडेट आए आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए।